Hello Friends, Good Morning, Namaskar, आदाप सत्विकाल, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल UK Study Circle में Friends, आज है 16 November और आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कल शाम तक के Current Affairs से Related Top 10 Most Important Current Affairs Questions जो की आने वाले exams के Point of View से बहुत important होंगे साथ ही इन Questions से Related कुछ Important Facts और Information पर भी बात करेंगे इसके बाद चर्चा करेंगे पिछले वीडियो के दोरान पुछेगे Question पर और सबसे अंत में होगा Question of the Day यानि आज का सवाल Friends, आज के वीडियो से Related PDF के लिए आप मारे Telegram चैनल UK Study Circle को जोईन कर सकते हैं और आज का यह वीडियो आपको पसंद आए तो इसे Like और Share करना ना भूलिएगा साथ ही अगर अब तक सबस्क्राइब ना किया हो पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो तो ऐसी ही informative वीडियो रोज देखने के लिए आप इस चैनल को सबस्क्राइब भी कर लीजिएगा तो आईए शुरू करते हैं आज के Current Affairs का वीडियो तो Friends, आज का पहला Question है हाल ही में किस स्थान पर मोनाल ट्रैक की खोज की गई है इसके Options है और इस Question का सही आंसर है Option A, चमोली उत्राखन के चमोली जिले के देवाल ब्लॉक इस्थित वान गाउं के दो युवाउं देवेंद्र पंचोली और हीरा सें गडवाली ने इस ट्रैक की खोज की और इसका नाम रखा मोनाल ट्रैक क्योंकि यहां मोनाल पक्षियों का बसेरा है यह जो ट्रैक है वो संराइज और विंटर लाइन का नजारा देखने के लिए बहुत ही बहतरी ट्रैक है यहां के जो इस्थानी लोग हैं वो इसे मुन्याल थोक के नाम से पुकारते हैं इस ट्रैक के एक और द्योसें देउता का मंदिर रामानी बाल पाटा और नरिला बुग्याल है जबकि दूसरी ओर कैल देउता का मंदिर और पिंडर घाटी का खुबसूरत नजारा दिखता है बढ़ते हैं अगले क्वेशन की तरफ तो आज का दूसरा क्वेशन है गिरिजा देवी मंदिर के समीप कौन सी नदी बहती है इसके ओप्सन से ए काली, बी कोसी सी यमुना या डी अटागाड और इस क्वेशन का सही आंसर है ओप्सन भी कोसी नदी गिरिजा देवी मंदिर उत्राखन का बहुत परसिद्ध मंदिर है और इस मंदिर को इस्थानी भाषा में गर्जिया मंदिर भी कहते हैं नैनीताल जिले के रामनगर में कोसी नदी के समीप यह गर्जिया देवी मंदिर इस्थित है यह मंदिर कोसी नदी के बीच एक विशाल चट्टान पर बनाया गया एक पवित्र शक्ती मंदिर है प्रिंच आपको ग्यात होगा कि देवी गिर्जा हिमाले राज हिमानचल की बेटी और भगवान शीव की पत्नी है इस मंदिर का पुनर निर्मान 1970 में कराया गया था बढ़ते हैं अगले कुश्चन की तरफ तो आज का तीसरा कुश्चन है वीर चंद्रसें गडवाली का समाधी स्थल कहां है इसके उप्शन से A. गुपेश्वर B. अटारी C. पेशावर यद D. कोदिया बगड़ और इस कुश्चन का सही अंसर है उप्शन D. कोदिया बगड़ हाल ही में गैर सैंड में वीर चंद्रसें गडवाली की समाधी स्थल कोदिया बगड़ में मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सेंह रावतवरा दोरा किया गया फ्रिंड्स ये स्थल कोदिया बगड़ पोड़ी, चमुली और अल्मुला जिले की सीमा से लगे दूधा तोली शेत्र में है गैर सैंड में भराणी सैंड विधान सभा का नाम चंद्रसें गडवाली की नाम पर ही रखा गया है बात कर लें चंद्रसें भंडारी के बारे में तो इनका जो मूल नाम चंद्रसें भंडारी है उनका जन्म हुआ था 25 दिसंबर 1891 को पॉड़ी जिले के मासो गाउं में और इनकी पुन्यती थी 1 अक्टूबर 1989 चंद्रसे गडवाली 2 बटा 18 गडवाली राइफल्स के सैनिक रहे थे और 23 अप्रेल 1930 को इनके ही नित्रतु में प्रसिद पेशावर कांड हुआ था मोतिलाल नहरू ने 23 अप्रेल को गडवाल दिवस मनाने की घोष्णा इनकी नाम पर की थी पेशावर कांड की कारण चंद्रसे गडवाली 11 वर्ष, 3 माह और 18 दिन तक जेल में रहे इनका मूल नाम चंद्रसे भंडारी था और इनको जो गडवाली उपनाम दिया गया था तो ये गडवाली उपनाम इन्हें महत्मा गांधी दोरा दिया गये 1994 में चंद्रसे गडवाली की नाम पर एक रूपे का डाक टिकट भी भारत सरकार दोरा जारी किया गया अगला question है किस इस्थान पर उत्राखंड भासा संस्थान इस्थापित किया जाएगा इसके option से A. देहरादून, B. गैरसेंड, C. हरिद्वार या D. गोपेसवर और इस question का सही answer है option B. गैरसेंड गैरसेंड को 4 मार्च 2020 को ग्रीशमकालीन राजधानी के रूप में घोसित किया गया था और 8 जून से ये ग्रीशमकालीन राजधानी के रूप में कायरत है ग्रीसमकालीन राजधानी बनने की बाद से गैरसेंड में विभिन समस्थानों की इस्थापना काम भी शुरू हो चुका है गैरसेंड चमोली जिले का एक विकासखंड है और एक तहसील छेत्र भी है साथ ही यहां बात कर लें कि गड़वाली, कुमावनी और जौनसारी भासा अकादमी ये नई दिल्ली में है इस कुशन का सही अंसर है ओप्सन डी तमिलनाडू को उपराश्ट्रपती M. Venkya Naidu द्वरा साल 2019 के राश्ट्री जल पुरस्कार हाल ही में प्रदान किये गए है यह इन पुरस्कारों का दूसरा संस्करण है इस इन पुरस्कारों में राजियों की श्रेणी में तमिलनाडू को सर्वस्रेष्ट राजी का पुरस्कार मिला है और तमिलनाडू के बाद महराश्ट दूसरे और राजस्थान तीसरे स्थान पर है इस अउसर पर जल शक्ती राजिय मंत्री रतनलाल कटारिया पदमभोशन एंप्रसिद परियावरण विद अनिल प्रकाश जोशी और राश्ट्री स्वच्छ गंगा मिशन के महानी दिशक राजियों मिश्रा भी शामिल थे यहां सर्वस्रे श्ट्राजी स्पेशल कैटेगरी में पहला इस्थान मिला मिजोरम को और उतराखन के कोशी पुनरजनन अवियान को फिर से 2018 के बाद 2018 में पहले मिला था राश्ट्री जल वोर्ड और अभी फिर से राश्ट्री जल वोर्ड प्राप्त हुआ है यह अवर्ड इसे North जोन कैटेगरी में प्राप्त हुआ है North जोन कैटेगरी में गरम पंचायत इसतर पर रोद्र परिया के जखोली ब्लॉक की गरम पंचायत लुठिया को पहला इस्थान मिला है Next question है हाल ही में प्रोजेक्ट एयर केर का अनावरण किस राज्य सरकार दोरा किया गया है इसके ओप्संस है ए उतरप्रदेश, बी पंजाब, सी हरियाणा या डी मध्यप्रदेश और इस कुश्चन का सही अंसर है ओप्संसी हरियाणा हरियाणा के मुख्यमंतरी मनोहर लाल खटर ने गुडगाओं में बढ़ते वायु प्रदूसर्ण से निपटने के लिए प्रोजेक्ट एयर केर की शुरुवात की है वायु गुडवक्ता में सुधार करने के लिए 65 Wing Augmentation Air Purifying Unit को गुडगाओं के उच वायु गुडवक्ता सुचकांक छेत्रों में इस्थापित किया जाएगा इन एर प्यूरिफायर को CSIR, NERI और IIT मुंबई द्वारा विक्सित किया गया है यहाँ पर हरियाना के बारे में कुछ important facts के बारे में बात करते हुजलते हैं हरियाना की राजधानी चंडीगड है और हरियाना राजी का गठन किया गया था एक नॉवंबर 1966 को वर्तमान में हरियाना के राज़पाल है सत्य देव नरायन और मुख्य मंत्री हैं मनोहरलाल खटर हरियाना के प्रमुख नृत्य हैं धमाल, घूमर, गुगगा, खोरिया, लूर और फाग हरियाना एनीमिया मुक्त भारत सुचिकांग में शीर्स इस्थान पर है बढ़ते हैं अगले कुश्चिन की तरफ राश्ट्री आयरवे दिवस कब मनाया गया इसके ओप्संस हैं और इस कुश्चिन का सही अंसर है ओप्संसी 13 नौंबर को राश्ट्री आयरवे दिवस 13 नौंबर को मनाया गया वर्ष 2016 से प्रति वर्ष धनवंतरी जैनती की दिन राश्ट्री आयरवे दिवस मनाया जाता है इस वर्ष 13 नौंबर को पाँचवा आयरवे दिवस मनाया गया है प्रधानमंतरी मोदी द्वारा इस अउसर पर गुजरात के जामनगर में और राजस्थान के जैपूर में राश्ट्री आयरवेद संस्थान का उद्गाटन किया गया है प्रिंट्स धनवंतरी एक महान चीकित सकते इन्हें आरोगी का देवता भी का जाता है और धनवंतरी चंद्रगुप्त दुदी के नव रतनू में से एक भी थे बढ़ते हैं अगले कुश्चन की तरब टाटा लिटरेचर लाइव लाइफ टाइम अचीवमेंट अवोर्ड से किन हैं सम्मानित किया जाएगा औप्सन से ए केशाव सर्मा बी रसकिन बॉर्ण सी चेतन भगत या दी अरुंधती रोय और इस कुश्चन का सही अंसर है ओप्सन बी रसकिन बॉर्ण टाटा लिटरेचर लाइव लाइफ टैम अचीवमेंट अवोर्ड किसे मिल रहा है रसकिन बॉर्ण को रसकिन बॉर्ण अंग्रेजी भाषा के एक विश्व प्रसिद भारती ये लेखक है इन्हें 21 नॉवंबर 2020 को यह पुरस्कार प्रदान किया जाएगा रसकिन बॉर्ण अपने सभी लेखनों के माध्यम से प्रकृती प्रेम दर्शाने वाले भारत के पहले साहितिक इको वरियर कहे जाते हैं रसकिन बॉर्ण का जन ब्रिटिस भारत के कसोली में 19 मई 1934 को हुआ था यह ब्रिटिस मूल के हैं वर्ण 1999 में भारत सरकार ने उन्हें साहितिके छेत्र में योगदान के लिए पद्म स्रुई से और 2014 में पद्म भूशन से सम्मानित किया नेक्स्ट कुशिन और इस कुश्चन का सही आंसर है और इस कुश्चन का सही आंसर है बारत में IT छेत्र की दिगज कमपनी विप्रो के पूरू चेयर्मेन अजीम प्रेम्जी ने भारत में दान देने के मामले में सबसे शीर्स इस्थान प्राप्त किया है एडविन हुरून इंडिया फिलेंथ्रोफी लिस्ट के अनुसार अजीम प्रेम जी ने वर्स 2020 में कुल 7904 करोड रुपे दान दिये हैं HCL के संस्थापक और चेर्मेन सिवनादर इस सोची में दूसरे इस्थान पर और Reliance Industries के चेर्मेन और एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति मुकेश अम्बानी तीसरे स्थान पर है अब बारी है आज के अंतिम दस्वे कुश्चन की दस्वे कुश्चन है ब्रिक्स में निम्न में से कौन सा देश शामिल नहीं है आप्सन से सही अंसर है ब्रिक्स जिसका पूरा नाम है ब्राजिल, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रिका हाल ही में भारत ने दस्वी ब्रिक्स स्वास्थ मंत्रियों की वर्च्वल्स मिलन में भाग लिया भारती पक्षी की ओर से इस बैठक में स्वास्त्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा भाग लिया गया फिरिंड्स ब्रिक पाँच देसों का एक समू है और ब्रिक्स की चर्चा सरुप्रथम 2001 में जिम ओ नील द्वारा की गई थी पहला ब्रिक्स सम्मिलन 2009 में रूस के एकतरिन वर्ग में हुआ था 2010 में डक्षन अफरिका को भी इसमें शामिल करने का आमन्तर दिया गया और डक्षन अफरिका के शामिल होने की बाद इसे ब्रिक्स कहा जाने लगा 2014 में ब्राजील के फोर्टा लोजा सम्मिलन में एक सम्मिलन के दोरान New Development Bank की स्थापना भी की गई थी New Development Bank का मुख्यालाय है चीन के शंगाई में अब बारी है पिछले वीडियो के दोरान पुछेगे कुश्चन की ये कुश्चन था सहस्त्रधारा जल प्रपात के जल में निमने लखीत में से कौन सा खनिज पाया जाता है और UK Study Circle के वीवस में से जिन लोगों ने इस कुश्चन का सही अंसर दिया उनके नाम है महिंद्र राम, पल्लवी से ओजा, मंजीत बिस्ट, राजेंद्र महर, शीतल गोसामी, भानू जोशी, अंकित कुमार आरिया, लक्विंदर सिंग, प्रिया उली, सुमन ठम्टा, प्रियंका पाथनी, पूनम पंत, अक्षय कंडारी, और नार्विन जोशी, सुनील बिस्ट, जलदीब चौहान, राकेश सिंग, राहुल नेगी, रजनीश रावत, सीमा कुमेरी, सुहेल अंसारी, प्रीती नेगी, अमित नेगी, दीब बेडवाल, नितिन शर्मा, नरेश रावत, विकराज सिंग, गुलाम फरीद, कविता महरा, मनू मनोज, दे लास्ट पेज, मिलन अजरुद्दीन सैफी, जीतेंद्र सिंग, अनिरुद्ध सरकार, कमल सिंग, पूजा बोहरा, बब्बी बोहरा और सोनिया बिस्ट, तो फिर्म्स, आप सभी लोगों को बहुत-बहुत बधाई और हार्दिक्शुप काम लाएं, तो इस कुश्चन का सही अंसर है, उप्शन ए, गंधक, फ्रिंड्स, देहरादून में, राजपुर गाउं के पास, इस्थित प्रसित परियाटन सल सहस्त्र धारा में, इस्थित छोटी-छोटी गुफाओं में, गंधक युक्त पानी टपकता है, जिसे चर्म रोगों के लिए अत्यांत लावकारी माना गया है, और अ प्रिंड्स, इस क्वेशन का अंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताईएगा, और आज का यह वीडियो आपको पसंद आया हो, तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, साथ ही यदि पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो, या आप तक चैनल को सब सब्सक्राइब भी कर लिजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन को आल पर सेट कर लिजिएगा, जिससे हमारी आगामी जो वीडियोस हैं, उनके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें, और ऐसे ही इन्फरमिटिव वीडियोस आप तक पहुंचते रहें, तो फ्रिंट्स आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, जै हिंद।